शहर की ताज़ा खबरें देखने के लिए INBCN NEWS को यूट्यूब पर लाइक करें, सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल आइकन दबाना ना भूलें। साई हौंडा पॉइंट कंपनी ने कर्मचारियों को बिना कोई वजह बताए दर्जनों कर्मचारियों को काम से निकाल दिया, जिससे बेरोजगार हुए कर्मचारियों पर भूखे मरने की नौबत आ पड़ी है। इससे साई होंडा प्रबंधक ध्यान दे और कर्मचारियों को फिर से रोजगार प्रदान करे, ऐसी मांग बेरोजगार हुए कर्मचारियों ने की है।
शहर में corona ने जब से दस्तक दी है, तब से लेकर अब तक कईयों को बेरोजगार किए जाने की खबर की संख्या दिनों दिन बढ़ रही है। कोरोना वायरस और लॉकडाउन का नाम आगे कराकर कुछ कंपनी पुराने कर्मचारियों को निकालकर बेरोजगार कर रही है। जी हां, हम बात करने जा रहे हैं शहर के ग्रेट नाग रोड स्थित साई हौंडा पॉइंट की, जहां पर तकरीबन 30 से 35 कर्मचारियों को बिना कोई कारण दिए काम से निकाल दिया गया है। इसे 35 कर्मचारियों पर भूखे मरने की नौबत आ पड़ी है। कुछ कर्मचारियों ने INBCN समक्ष बात करते समय ये बात कही कि साई हौंडा पॉइंट के व्यवस्थापक हेमंत कड़ू, इन्होंने लॉकडाउन का कारण बताकर हमें निकाल दिया और हमारे जगह उनके मनमर्जी संभालने वाले नए लोगों को काम पर रखा गया है।
हमारे साथ में ऐसा हुआ कि अभी एक साल से हम वहाँ पे वर्किंग कर रहे हैं। वर्किंग करने के बाद में ऐसा सिस्टम है कि वहाँ पे अभी लॉकडाउन हो गया। लॉकडाउन होने के बाद में अगर पता चलता है कि हम अभी घर पे बैठे हैं, हमको ना कंपनी वालों ने ये बोला है कि आप के लिए जॉब छोड़ दीजिए या कहीं दूसरी तरफ वर्किंग कीजिए, देखिए मैनेजमेंट ने ऐसा कुछ बताया नहीं है। तीन महीने का सैलरी जैसा था तो एक महीने का भी सैलरी हमको दिया गया नहीं है। हम पूछते हैं, रिस्पॉन्स कॉल करते हैं उन्हें तो हमारा कॉल रिसीव नहीं होता है। रिसीव नहीं होने के बाद में हम कंपनी में जाते हैं तो वो बोलते हैं कि हम आपको दस पंद्रह दिन में बुलाएंगे। बुलाने के बाद में ये बताते भी नहीं है कि हम आपको कब बुलाएंगे। सभी लोगों को निकाला गया, कम से कम तीस से पैंतीस चालीस लोगों को वहाँ से निकाला गया है और सिस्टम उनका समझ में नहीं आ रहा है। हम अगर उनको कॉल रिसीव करते हैं, मिस्टर हेमंत कड़ू इनको कॉल करते हैं तो उन्होंने हमारा नंबर ब्लॉक में डाला हुआ है। हम किसको कॉल करें? अभी हमारा जैसा घर का घर का कंडीशन है तो उसके लिए कौन जिम्मेदार है? कंपनी ऑब्वियसली है। ऐसा चीज़ है।
कर्मचारियों पर हो रहे इस अन्याय से बेरोजगार हुए कर्मचारियों के परिवार पूरी तरह से प्रभावित हुए हैं। कैमरा पर्सन राजकुमार मोहर के साथ संजय मेरे की रिपोर्ट, INBCN NEWS nagpur.